हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। छोटा सा टॉपिक है, जल्दी से एक्सप्लेन कर देते हैं। जो क्वेश्चन पूछते हैं इंस्टाग्राम पे कि whey protein बेहतर रहेगा कि mass gainer, तो कौन सी चीज़ लें। और दूसरा क्वेश्चन पूछते हैं कि mass gainer जो है हम क्रेटीन के साथ ऐड कर सकते हैं। तो पहले एक चीज़ बता दें आपको, whey protein और mass gainer में हमेशा ही whey protein बढ़िया रहता है। whey protein का कंसंट्रेशन फॉर्म जो है और whey protein का आइसोलेट फॉर्म जो है, आइसोलेट फॉर्म कंसंट्रेशन फॉर्म से भी ज़्यादा बेहतर है। पर ये सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं कि आपकी जो है अभी फ़िज़ीक कैसी है। अगर आप जो है आपकी हाइट बहुत ज़्यादा है और आप अंडर वेट है अपने BMI के अकॉर्डिंग, ठीक है, बॉडी मास इंडेक्स के अकॉर्डिंग, अगर आपकी जो है वेट आपके अकॉर्डिंग नहीं है आपके, तब आप mass gainer ज़रूर ले लें। मैं कह सकता हूँ कि mass gainer आपको फ़ायदा दे देगा, क्योंकि अगर आप अंडर वेट हैं तो आपको हाई कैलोरी ही चाहिए। पर एक बात है, हाई जो mass gainer है वो मोस्टली उसमें शुगर कंटेंट से ही उसका mass gainer वो बना है। उसमें लिखा ज़रूर जाता है कि कॉम्प्लेक्स कार्ब है या मिक्सचर ऑफ कॉम्प्लेक्स कार्ब और सिंपल कार्ब है, प्रोटीन रिच है, प्रोटीन एक्सेस में है, इतना है। पर फ्रेंड्स वो क्योंकि उसका प्राइस भी कम है और उसमें इतना ज़्यादा प्राइस कम होने के कारण इतना प्रोटीन वो अफोर्ड नहीं कर सकते, उसमें इतना whey protein वो नहीं डाल सकते, इसीलिए कहा जाता है कि mass gainer नहीं लेना चाहिए। पर अगर आप अंडर वेट है तो आप mass gainer ले सकते हैं। मैं आपको mass gainer से बढ़िया बताऊंगा कि अगर आप खुद अपना mass gainer बनाएं तो वो ज़्यादा बढ़िया है। mass gainer का मतलब अगर आप मास गेनिंग मील बनाएं, अगर आप मील इतना हाई कैलोरी मील बनाएं वो ज़्यादा बेहतर है। mass gainer लेने से पहले आप हाई कैलोरी मील जो है वो बनाना सीखें। वो कैसा होगा, mass gainer में जो है हम जब mass gainer लेते हैं तो इंसुलिन स्पाइक होता है हमारा, जो कि फैट स्टोरेज के लिए, फैट उससे बहुत ज़्यादा स्टोर होता है बॉडी में। जो हम खाते हैं वो जब एक लेवल के बाद वो जो शुगर जो हमारे ग्लूकोज वगैरह जो हमारे ब्लड स्ट्रीम में है वो स्टोर होके फैट बन जाता है। तो इंसुलिन स्पाइक होने के कारण हम फैट अक्यूमुलेट होना शुरू हो जाता है। पर जब हम अगर mass gainer मील होगा, वो अगर आप mass gainer मील होगा जिसमें कि कॉम्प्लेक्स कार्ब सिंपल कार्ब का मिक्सचर होगा, प्रोटीन रिच वो मील होगा, तो आपको फैट अक्यूमुलेट नहीं होगा, हाई कैलोरीज भी मिलेंगी और वो हाई कैलोरीज धीरे धीरे एनर्जी रिलीज़ करेंगी, प्रोटीन आपके मसल्स को देंगी, कार्ब जो आपको एनर्जी के लिए चाहिए वो कॉम्प्लेक्स कार्ब होंगे, जिसके कारण जो है आपको फैट अक्यूमुलेट, इंसुलिन स्पाइक नहीं होगा बहुत और फैट अक्यूमुलेट नहीं होगा। तो वो कैसे बनाएंगे आप जो है हाई कैलोरी मील, वो होगा कॉम्प्लेक्स कार्ब और जो मैंने बता दिया हाई प्रोटीन का मिक्सचर। तो कॉम्प्लेक्स कार्ब के लिए क्या आपको क्या क्या चीज़ें हैं, जैसे हो गई अपने स्वीट पोटैटो हो गया, आप क्या वो वीट ग्रेन्स जो भी हैं वो कॉम्प्लेक्स कार्ब हैं, वीट जैसे रोटी हो गई। आप मैं सिंपल सी आपको चीज़ बताऊं, अगर आप whey protein लेते हैं और उसी को आपने एक हाई कैलोरी मील बनाना है तो आप whey protein में बनाना ऐड कर सकते हैं, मिल्क ऐड कर सकते हैं, उसमें बादाम ऐड करें आप, उसमें जो भी अपने पीनट बटर ऐड करें, और हमारे जो भी गुड सोर्सेज ऑफ फैट हैं, जो जिसे कहते हैं गुड फैट, जो भी हमारे फ्लैक्स सीड हो गया, हमारे पीनट बटर हो गया, पीनट हो गया, वॉलनट हो गया, ये चार सारी चीज़ें ही गुड फैट में आती हैं। इनमें से कुछ चीज़ें ऐड करके अपने मिल्क में whey protein डाल के और उसको बनाना को ऐड करके आप शेक बना के उसका बढ़िया हाई कैलोरी मील होगा। ये इतनी कैलोरीज आपको मिल जाएंगी कि आपका वेट गेन ज़रूर होगा। और ये जो कैलोरीज आपको मिलेंगी ये इनसे इतनी जल्दी इंसुलिन स्पाइक नहीं होगा जितना कि आपको एक mass gainer से इंसुलिन स्पाइक होने के कारण फैट अक्यूमुलेट होता है। क्योंकि जब प्रोटीन रिच होगा उस मील में, उस शेक में बनाना भी होंगे, मिल्क भी होंगे। मिल्क आप जानते हैं, मिल्क कैसीन जो होता है उसका काम होता है कि स्लो करना, डाइजेशन को स्लो करना, जिसके कारण धीरे धीरे एनर्जी रिलीज़ होती है। तो जो भी उसके न्यूट्रिएंट होंगे वो धीरे धीरे रिलीज़ होंगे और फैट अक्यूमुलेट नहीं होगा। तो ये आपको मैंने सिंपल सा मील बता दिया। अगर आपने बिल्कुल whey protein भी नहीं ऐड करना चाहते तो आप सिंपल अपने जो लेग्यूम्स हो गए, दालें होगी, या आप चिकन लेते तो चिकन ले सकते हैं और उसमें ब्राउन राइस डाल के खाएँ आप, ठीक है। ये 5-6 मील आप दिन में लें, हाई कैलोरी मील लें, वो ज़्यादा बेनिफिशियल होंगे आपके वेट गेन के लिए। देखना आप कितनी जल्दी आपका वेट गेन हो जाएगा। और अगर आप इससे लेते हैं, mass gainer लेते हैं, तो आपका फैट ज़्यादा बढ़ेगा, मतलब कि आपको टमी वगैरह की प्रॉब्लम, फैट बढ़ जाएगा, पेट निकल जाएगा, ऐसी प्रॉब्लम ज़्यादा होगी, ब्लोटेड फेस हो जाएगा, भारी फेस हो जाएगा, क्योंकि फैट अक्यूमुलेट होगा, वाटर रिटेन होगा, पानी भर जाएगा, ये सारी चीज़ें हो जाएंगी। तो इसलिए आप हाई कैलोरी मील बनाएं, ठीक है, जैसे मैंने बताया हाई कैलोरी मील बनाएं। और अगर mass gainer और whey protein की बात आए तो whey protein ही बेस्ट होता है। whey protein आप ले लें और पोस्ट वर्कआउट उसका एक स्कूप ले लें, और या फिर जो मैंने शेक बुलाया हाई कैलोरी मील, वो आप दिन में डिवाइड करके ले सकते हैं। जैसे मॉर्निंग में ले लिए 2-3 टाइम आप ले सकते हैं, बाकी अपने मील्स जो आप नॉर्मल डाइट लेते हैं वो लें, और बाकी 2-3 बार जो मैंने हाई कैलोरी आपको मील बताया जिसमें मिल्क होगा, whey protein होगा, बनाना हो गए, जो आपके हमारे गुड फैट हैं वो ऐड कर सकते हैं, जैसे पीनट बटर वगैरह, पीनट्स, वॉलनट वगैरह, ये चीज़ें ऐड करके आप बढ़िया मील बनाएं, ठीक है। ये 2 या 3 बार दिन में लें और नॉर्मल आपके मील ऐड होंगे जो टोटल 6 या 7 मील बन जाएंगे, और आपकी जो कैलोरी इंटेक है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, और वो कॉम्प्लेक्स कार्ब और गुड कॉम्प्लेक्स कार्ब और गुड फैट और हाई प्रोटीन से होगी, जिसके कारण आपका वेट बहुत जल्दी बढ़ेगा फ्रेंड्स, ये गारंटी है। और वो जो वेट बढ़ेगा वो मोस्टली मसल होगा, मस्कुलर दिखोगे आप, आपकी जो ब्लॉटिंग नहीं होगी, फैट नहीं बढ़ेगा, बेली नहीं निकलेगी, पेट नहीं निकलेगा, उसके ज़्यादा बेनिफिट है, ठीक है फ्रेंड्स। लव you friends. तो whey protein और mass gainer में कौन सी चीज़ बढ़िया है? whey protein ही बढ़िया है। और gym के बाद आपने अकेला whey protein ही लेना है, ठीक है। उसमें वो हाई कैलोरी मील ना बनाए, ऐड ना करें वो सारी चीज़ें, पीनट बटर या वो सब कुछ ऐड ना करें, अकेला whey protein लें। उसके बाद के मील में आप ऐड कर सकते हैं अपना high calorie food. Thank you friends. और कोई भी क्वेश्चन हो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Love you friends, bye. Subscribe कर ले चैनल को, बाय।